हर हर महादेव। देखिए, मेघालय से एक जो है क्षत्रिय ने प्रश्न किया है। मेघालय की स्थिति तो आप देख ही रहे हैं कितनी दर्दनाक है, जहाँ गऊ का खुलेआम वध होता है। हिंदू तो कुछ ही संख्या में बचे हुए हैं वहाँ। वहाँ से ये क्षत्रिय प्रश्न कर रहे हैं, धन्यवाद इनको। इनका नाम है मिहिर कोच, कश्यप गोत्र है। प्रणाम करके ये कह रहे हैं कि कई पुराणों में गया श्राद्ध पिंडदान की महिमा है और इसकी महिमा सर्वत्र है, सब लोग जानते हैं। लेकिन फिर भी श्रीमद् भागवत महापुराण के महात्म्य में ये कहा गया है, वो धुंधुकारी स्वयं कह रहा है गोकर्ण जी से कि गोकर्ण कह रहे हैं हमने तो तुम्हारे लिए जो है पिंडदान कर दिया, गया श्राद्ध कर दी, तो फिर आपकी मुक्ति नहीं हुई क्या? तो वो कहता नहीं, गया श्राद्ध सतेनापि मुक्तिर्मेना भविष्यति, है ना, मेरी मुक्ति जो है सैकड़ों गया श्राद्ध आप कर दीजिए तब भी नहीं होगी। तो मैं, क्योंकि मैं तो कोई छोटा मोटा पापी तो हूँ नहीं, बहुत बड़ा पापी हूँ, इसलिए कोई ऐसा उपाय ढूंढे जो कि मेरी मुक्ति हो जाए। तो फिर श्रीमद् भागवत की कथा श्रवण कराई तो फिर उनकी मुक्ति हुई। कहने का तात्पर्य, क्या गया श्राद्ध की इतनी महिमा जो अन्य पुराणों में वर्णित है, तो श्रीमद् भागवत के इस आख्यान से ऐसा लगता है कि गया श्राद्ध से कुछ नहीं होने वाला। गया श्राद्ध तो सैकड़ों गया श्राद्ध कर दें फिर भी बड़े पापी की मुक्ति नहीं हो सकती, तो इसका क्या तात्पर्य है? और वहां तो बड़ी महिमा मंडित है। ये ऐसा कैसा प्रश्न है, ये ऐसा कैसा इसका जो है समाधान होगा। देखिए, शास्त्रों में <clears throat> अर्थवाद है ना, निंदार्थवाद और स्तुत्यार्थवाद, दो तरीके के अर्थवाद प्राप्त होते हैं। अनुवाद भी होता है वेदों में, माने वेदों के जो सिद्धांत हैं, वेदों में जो कहा गया है उसी बात को कहना अनुवाद है। किसी की महिमा मंडित करते हुए कहना तो वो स्तुति अर्थवाद है। निंदा करके किसी एक की महिमा गाते हुए या उस चीज को निषेध करते हुए कहना वो निंदा अर्थवाद है। निंदा अर्थवाद के भी भेद होते हैं। फिर मुख्य रूप से अभी यहाँ हम इस विषय पर तो ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे कितने क्या भेद हैं। अब इस बात पर आइएगा कि यहाँ ये जो कहा जा रहा है या शास्त्रों में कहीं भी कहा जाता है, इस बात को बड़े रहस्यात्मक श्रवण करिए। ये जो मैं बतलाने जा रहा हूँ इससे कई शास्त्रों में शंकाओं का समाधान होगा। ये बड़ा मूल तत्व है, पूज्य गुरुदेव ने बतलाया है। धर्म सम्राट स्वामी श्री करपात्री जी महाराज ने अपने ग्रंथों में जगह जगह पर, स्थल स्थल पर इसकी चर्चा की है कि जहां देखिए, जहां किसी की महिमा गाई गई है, जहां किसी की महिमा गाई गई है तो महिमा गाने के दो लक्षण होते हैं कि भाई उसको बड़ा दिखाना, किसी को हमें सबसे उच्च दिखाना, सबसे बड़ा दिखलाना, तो वहाँ दो कार्य करे जाएंगे। एक तो उसकी महिमा गाई जाएगी, भाई ये तो ऐसे हैं, ये ऐसे हैं, ये बड़े जो है ध्यानी ज्ञानी विद्वान ज्येष्ठ श्रेष्ठ सद्गुण संपन्न, उनके जो है गुण गाइएगा, या जिस वस्तु के हम गुणगान कर रहे हैं तो उसका गुणगान गाइए जिसकी हमें महिमा मंडित करना। दूसरा दूसरा पक्ष है कि उसके जो समकक्ष लोग हैं उनको छोटा कर दीजिएगा, अरे इनकी महिमा तो बहुत है पर ये लोग सब इनके बराबर नहीं है, ये सब अरे श्रीमद् भागवत महापुराण इनकी कथा इनकी महिमा अलग है और ये जो है सब पुराण वैसे नहीं है, तो ध्यान देना। अरे राम जी की महिमा बहुत है और सब इनकी और अवतारों में इतनी जो है महिमा नहीं है, वे इतने बड़े दयालु नहीं है, राम जी ज़्यादा दयालु हैं, ये वचन आपको मिलेंगे, है ना। ये ऐसे जो वचन है, अरे सब कुछ ज्ञान से ही होता है, ज्ञान के अलावा और कुछ नहीं है। ज्ञान के बराबर जो है भगवान को प्राप्त कराने में शुद्ध सरल सुगम मार्ग कोई दूसरा नहीं है, और भक्ति वाले के भक्ति से सरल कोई दूसरा मार्ग नहीं, सब मार्ग कठिन है। तो दो ज्ञान आदि ज्ञान की तो क्या कोई सीमा नहीं है। करो आ, कितने ज्ञानी हमने जो है पतित होते हुए देखे। जहाँ ऐसे वचन होते उनका मतलब ये है कि जहाँ किसी की महिमा गाई जा रही है और दूसरे की निंदा करके किसी की महिमा गाई जा रही है तो वहाँ वो दूसरे की निंदा नहीं है। ऐसा मत समझ लेना कि ये छोटे हैं, नहीं नहीं, वहाँ केवल केवल जिसकी महिमा मंडन की जा रही उसकी बड़ाई है बस, उनकी निंदा नहीं है। जहां भी जितने वचन है, जहां भक्ति को बड़ा दिखा दिया गया, ज्ञान इत्यादि की निंदा कर दी, या ज्ञान की महिमा गा दी, भक्ति की निंदा कर दी, या किसी अवतार की चर्चा विशेष कर दी और अवतारों को छोटा तुच्छ दिखला दिया गया, या किसी व्यक्ति विशेष की जो महिमा गा दी औरों को कम कर दिया गया, कहीं गया श्राद्ध की महिमा और सभी उपायों को छोटा बतला दिया गया, कहीं भागवत पुराण श्रवण की महिमा है और सबको छोटा बतला दिया, कहीं पार्थिव पूजन के अलावा कुछ नहीं है, कहीं अनशन त्याग के अलावा और कुछ नहीं है, कहीं सत्य सत्य बोलने के बराबर कोई तप नहीं है और सब तपस्याएं छोटी हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि अब वो ही है और सब ऐसे ही है, नहीं नहीं, केवल वहां उसकी महिमा है, औरों की नहीं है। ये बात जो है एक सिद्धांत के रूप में कही गई थी, हमने उसको सरल रूप में बतलाया है। वो शास्त्रीय वचन ये है, न्याय है, न्याय सिद्धांत का, कि नहीं निंदा निंद्यम निंदितुम प्रवर्तते अपितु विधेयम स्तोतुम। निंदा जो कहीं भी निंदार्थवाद है, निंदा रूप में किसी की चर्चा है शास्त्रों में, वो नहीं निंदा निंदितुम प्रवर्तते, जिनकी निंदा की जा रही है उनके लिए नहीं है। ऐसा मत समझना है ना वो छोटे हैं वो तुच्छ है, तो क्या है, बोले अपितु विधेयम स्तोतुम, जिनका विधान किया जा रहा है उनकी स्तुति है।
और देखो इससे भी सरल शब्दों में समझाएं लोकोक्ति के अनुसार, जैसे कहते हैं ना, वही घोड़े पे तो वही बैठेगा, दूल्हा ही बैठेगा, और चाहे उसका जो पिता हो या और उससे भी ज्येष्ठ श्रेष्ठ कोई आदमी हो, वो सब पैदल चलेंगे। अरे बारात में ऐसा होता ना, जब चढ़ाई करते हैं तो घोड़ी पर तो दूल्हा ही बैठेगा और सब लोग अपने हिसाब से जाएंगे। तो जब जिसकी महिमा मंडन करनी होती है, जिसके बारे में बतलाना होता है, तो उसकी खूब महिमा गाई जाती है। ये स्तुत्यर्थवाद हो गया। और औरों की निंदा करके और किसी विशेष की जो है वंदना कर दी जाए, उसकी महिमा मंडन कर दी जाए, तो तो उसकी ये भी उसकी स्तुति है। परंतु ये दूसरी तरीके से, तो वहाँ ये समझना है कोई औरों की निंदा नहीं है, आज इनकी महिमा गाई जा रही है, ये बात है। वो, वो दूसरे स्थल पर उनकी भी महिमा होगी, ये बात है। तो इसी दृष्टि से अब जो है श्रीमद् भागवत में तो वेदों की भी निंदा सी हो गई है, समझ रहे, वो निंदा नहीं है। वो कह रहे हैं कि श्रीमद् भागवत से वो नारद जी ने कहा कि वेद वेदांत घोषैस्य गीता पाठ मुहुर्मुहु, हमने ज्ञान वैराग्य को वेद वेदांत श्रवण कराए, गीता पाठ को तो बार बार श्रवण कराया, लेकिन उनकी चेतना जागृत नहीं हुई, वो जर्जर अवस्था दूर नहीं हुई, वो थोड़ी बहुत जमाई ली और फिर वो जो अचेत पड़ गए, और उनकी वृद्धता, जर्जरता, जड़ता उनमें दोनों पड़ी हुई है। तब बोले कि श्रीमद् भागवत को श्रवण कराइए तो उनकी मुक्ति हो जाएगी। तो सनत कुमार बतला रहे हैं कि जैसे वेद तो हैं, वेद जो है पूरा वृक्ष है, आम है, लेकिन वो स्वाद तो पके हुए फल में आएगा, पूरे में थोड़े आएगा। यद्यपि वेदों का ही पका हुआ फल श्रीमद् भागवत है, निगम कल्प तरोर गलितम फलम शुक मुखादमृत द्रव संयुतम पिबत भागवतम रसमालयम मुहुरहो रसिका भुवि भावुका। तो वो इसका जो है फल है, इसलिए उसमें फल आएगा, उसमें रस आएगा। तो इसी तरीके से वो श्रीमद् भागवत मुक्ति कर सकता है, वेदों में वो जो है नहीं है। तो इसमें वेदों की निंदा लग रही है कि नहीं, बताइए इस बात में। पर नहीं नहीं, ये वेदों की निंदा नहीं है। वेदों की निंदा श्रीमद् भागवत श्रवण भी नहीं कर सकते, क्योंकि वो वेदों के ही पुत्र हैं, वेदों के ही तो पुत्र हैं श्रीमद् भागवत। निगम कल्पतरोर गलितम फलम, कोई भी सतपुत्र अपने भले ही गुणहीन हो, यद्यपि वेद गुणहीन नहीं है, ध्यान देना, गुणहीन पिता की भी निंदा सुन नहीं सकता अपनी महिमा में, तभी तो सदपुत्र है। तो श्रीमद् भागवत तो सदपुत्र है, तो वे वेदों की निंदा सुनेंगे?
कल्प कल्प भरे एक एक नरका पर जे दूषण श्रुति कर तर्का। श्रुतियों की निंदा करने वाला तो एक एक कल्प भर एक एक नरक में रहता है। गोस्वामी पाद तुलसीदास जी उत्तरकांड में। तो ये निंदा नहीं है, यूं देखा जाए तो ये तो ये एक कहने की बात है, यहाँ भागवत की महिमा मंडन की जा रही है। और नहीं तो अब देखिए श्रीमद् भागवत को इसी पद को अगर हम दूसरे तरीके से अर्थ लगाने लग जाए तो वेदों की महिमा हो जाएगी इसी में। अरे श्रीमद् भागवत ये जो है फल तो है, और वो फल वो कैसा है, फल कैसा है? गलितम फलम। बोले उसमें जो है न गुठली है न छिलका है, केवल रस रस भर भरा हुआ है। यही सब कथा व्यास कहते, सब लोग कहते, ऐसा भाव भी है। तो जिस फल में बीज नहीं है तो वो कितने दिन तक रख सकते हो रस को आप? अब यूं विचार करिए, रस तो ज्यादा दिन टिकाऊ नहीं है, और वो रस फिर आगे उत्पन्न नहीं कर सकता फल पुत्र को। वेदों ने, और वेद वृक्ष है, और वे एक वृक्ष पर भागवत जैसे अनेकों फल लगेंगे। एक वृक्ष पर कोई एक ही फल थोड़ी लगता है, अनेकों फल लगते हैं। और कोई एक ही साल नहीं लगता है कि एक ही बार लगता हो, हर बार फल लगते हैं। तो हर द्वापर में जो है पुराणों का जब जो है मिलन हो जाता है, भूलोक से जो है चले जाते हैं, अदृष्ट हो जाते हैं, तो निगम कल्पतरोर गलितम फलम, तो वेदों से ही प्राप्त करते हैं। तो भागवत जी जैसे वेदों में न जाने कितने फल लगते हैं, प्रतिवर्ष लगते हैं, मुक्ति के कई साधन हैं उनके पास। तो लो अब ये महिमा इस तरीके से होगी। तो ये तो कहने का एक प्रकार है। इसी तरीके से जो गया श्राद्ध की बात वहां कही गई है, तो यहाँ ऐसा नहीं है कि वहां गया श्राद्ध की निंदा है, यहाँ केवल भागवत की महिमा है, अन्यथा गया श्राद्ध की बड़ी महिमा है और गया श्राद्ध से भी मुक्ति मिलती है। शास्त्रों में जो कही गई है वो बात सत्य है, और ये यहाँ केवल भागवत जी की महिमा है। हाँ, ये बात भी है कि भागवत श्रवण से भी मुक्ति मिलती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इनकी भी अपनी महिमा है, वेदों की अपनी महिमा है, ज्ञान की अपनी महिमा है, भक्ति की अपनी महिमा है, आराधना की अपनी महिमा है, सबकी महिमा है। तो वो इतने क्यों बना दिए मार्ग कि रुचि नाम वही चित्राद्रिज कुटिल नाना पथ जुसा। किसी को किसी को सुगमता है, किसी में किसी की सुगमता है। हर व्यक्ति ऐसा ही नहीं है कि सबकी भागवत जी में ही श्रद्धा हो, किसी की वेदों में श्रद्धा है। हर व्यक्ति ऐसा ही नहीं है कि ज्ञान से ही मुक्ति पा ले, किसी को भक्ति सरल लगती है, किसी को ज्ञान सुगम लगता है, कोई श्राद्ध से मुक्ति पाता है। तो कर्मणैव संसिद्धि मास्थिता जनकादय, कोई कर्म से ही सिद्धि को प्राप्त कर लेते हैं। तो भगवान ने कई तरीके के मार्ग बतलाए हैं, किसी भी मार्ग से उनको श्रद्धा भक्ति अनुसार अनुसरण करने पर प्राप्त किया जा सकता है।
ठीक है जी। तो यहाँ ये निश्चय हुआ कि यहाँ श्रीमद्भागवत में या कहीं भी जिसकी निंदा होती है वो वहाँ उस निंदा परक वचन निंदा में विनियुक्त नहीं होते। नहीं निंदा निंदितुम नहीं निंदा निंद्यम निंदितुम प्रवर्तते अपितु विधेयम स्तोतुम। हर हर महादेव। कितने मिनट है?